Upcoming Episode में देखने के लिए मिलेगा कि परिवार के सभी लोग समर को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह किसी की नहीं सुनता और इसी वजह से वनराज गुस्से में आकर भड़क जाता है। वहीं बात बढ़ता देख समर अपना सामान लेने निकल जाता है। इसी बीच किंचल समर और डिम्पी का साथ देने की बात कहती है। इतना ही नहीं, बाबूजी भी समर का साथ देने के लिए राजी हो जाते हैं। कहानी में आगे देखने के लिए मिलेगा कि छोटी अनुज को Anupama की एक साड़ी दिखाती है और बोलती है कि उसे जब भी माँ की याद आती है तो वह इस साड़ी को देख लेती है। हरे कलर की साड़ी देख अनुज भी Anupama के ख्यालों में खो जाता है। उसे याद आता है कि कैसे उसने बरखा को बोल दिया कि वह Anupama का सामान पहुंचा दे और जैसे ही अनुज को अपनी गलती का एहसास होता है तो वह सीधा बरखा को फोन मिलाता है। उस वक्त बरखा और Anupama की बहस जारी होती है और इसी वजह से वह फोन नहीं उठाती। लेकिन अनुज को एहसास होता है कि वह इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता है। Anupama में आगे देखने के लिए मिलेगा कि अनुज का फोन देखकर बरखा शांत हो जाती है और सोचती है कि अनुज उसे फोन क्यों कर रहा है। हालांकि इस बीच बरखा Anupama की मां को भड़काने की कोशिश करती है। ऐसे में वह बोलती है, आज तुम्हारी हालत खुद अपनी वजह से है। तुम चाहती क्या हो? आज अनुज आगे बढ़ रहा है और ये तुम चाहती नहीं हो। वो आज भी तुम्हारे बारे में सोच रहा है। करोड़ों की ज्वेलरी भेजी है तुम्हारे लिए, ताकि तुम्हारा गुजारा हो। Anupama के आखिर में देखने के लिए मिलेगा कि बरखा से Anupama कहती है, भाभी मैं जानती हूँ कि आप क्या कर रही है। अनुज क्या है और कितना बोल सकते हैं मैं सब जानती हूँ। मेरी माँ को उकसाने की कोशिश मत करे। मैं चाल नहीं चलती लेकिन सब जानती हूँ। आपने अभी मेरे सामने ही अनुज का फोन काट दिया। ऊपर से मुझे बार बार बोल रही है कि अनुज को फोन करे। इस बीच बरखा की बातों से Anupama की मां भड़क जाती है और इसी वजह से वह उसे धक्के मारकर बाहर निकालती है।